आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार आपको बता दे किस दोरान सूबे के उपमुखी मंत्री डॉक्टर दिनिश शर्मा और जिले के सांसद मेनिका गानी भी उनके साथ मौझूद रही नगर के आवास विकास मैदान में पहुँचते ही ग्रह मंत्री अमित शाह को वहाँ पर मौझूद हजारों लोगों का अभिवादन प्राप्त हुआ उसके बाद दीप रजुलित का रैली का शिभारम किया गया सांसद मेनिका गानी के बाद उपमोख्य मंत्री डॉक्टर दिनीश रवानिक लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि जो परिवर्तत पूरे उत्तर प्रदेश में हुआ है वो जन विश्वास रैली में देखने को मिल रहा है पूरे उत्तर प्रदेश में विकास की बयार इस वक्त चल रही है आज माफिया गिरी खत्म हो चुकी है वही चीनी मिल पर ग्रह मंत्रीय में श्वाने कहा कि चीनी मिल का विस्तारी करण होगा और देश में विकास सिर्फ मोधी के अलावा कोई नहीं कर सकता हम नहीं करते हैं अपकी बार भाठमा 300 पार हो गाया नहीं होगा दोड समच हो गया नहीं होगा तो मैं एक पर गुलत दाओं बोले अपकी बार जराप!! इस समाहदवादी पार्टी गिस्ते इवकों कोड़ दिन लिवर चलाया थे चलाय कार से वकों करौणे चलाय ही चलाय थे जबाने चलाय थे नहीं दिन अंहेंड तक हो कहले सागो यो कर दो है सबस्क्राइब प्रदेश को प्रदेश को मिले है और एसे सबहे हमारी व्योहें मंतरी जहां रहां आते हैं वहाँ आप जन समुद्र उमार प्रदा है आज अबी हमोगों प्रभ्र्द पूस्टी सबहां करके लिए अपर आरे हैं हमोगों में तिल रचने की जवाब भान रही थी तुरा मैद पर सुल्तान पूर में ग्रह मंत्री अमित शाह का जोरदार स्वागत किया गया है आपको बतादे कि जन्सभा को संबोधित करते हुए एक बार फिर से अमित शाह ने विपक्ष पर जोरदार हमला बोला है आपको बतादे कि विपक्ष पर हमला बोलते हुए अमित शाह ने ये साफ कर दिया है कि आगामी चनाओं में भारती अजन्ता पाटी एक बार फिर से लोगों का मन जीती हुई नजरा रही है वही राजदाने लखनव में 97,000 प्रात्मिक सिक्षवग भरती की विज्यापन जारी करने को लेकर अभ्यरतियों ने हंगामा किया नई प्रात्मिक सिक्षवग भरती की विज्यापन जारी करने की मांग को लेकर अभ्यारतियों की मांग है कि विग्यापन जारी कर उनकी मांगों को जल्द से जल्द हल किया जाए अभ्यारतियों की इसी समस्या को लेकर हमारे समवादाता ने उनसे खास बाचीत भी की अभ्यारति के मामले को लेकर आज यहां अभियर्थी बाफु भावन विधान्सवा के ठीक सामने प्रदर्शन कर रहे हैं बिगत तीन घंटों से इनका प्रदर्शन चला है जी आप अपना नाम बता दे हैं मेरा नाम रविंद्र यादो मैं जाउनपुर से हूँ 2017 का प्रशिच्चु हूँ एक बाट हम लोग 97 नई सिच्छक भरती के लिए के आज 21 दिन से लगातार हमारे साथी हमारे नियता इको गार्डन में 21 दिन से बिना किसी टेंट के आज 21 दिन से ठंडी में लगातार धरना दे रहा हैं लेकिन वहाँ पर सरकार का कोई मंत्री ना कोई विधायक ना कोई अधिकारी वहां से हम लोगों से मिलने के लिए लेकिन वह कल दिल्ली चले गए जब यह जानते थे कि हमारी डिवडेट रखी गई है लेकिन उसके बावजूद कल दिल्ली चले गए और हमारे मुख्यमंत्री जी बैक डोर से निकल का प्रताब गर कानपूर की रहलिया कर रहे हैं हम पर सिच्चों से मिलने के लिए उन्हे समय करने का रही है चल्मों सितम कर रही है कुछ समझ नहीं आ रहा का किया जाए तीन साल प्रियागराद में तयारी कर रहा है लेकिन कोई भी नहीं से बढ़ती की अभी देखाता पता नहीं तीन घंटों से अपनी मांगों पे बैठे अभी अर्थियों को पुलिस की द्वारा अब उन्हें गिरफ्त मिले के और इको गार्डेन की तरफ भीजा जा रहा है अब मैं कै अब अपनी मांगों को उठा रहे हैं कैम में नीविच के साथ विभांसू प्राइम टीवी वही आगरा में रास्ट्रिय बजरंग दल के कारिकरताओने एक्ट्रिस सनी लियून का पुतलाफू का आपको बतादे कि मदुबन गाने में रादिकार नाचुगीत पर अश्नील डांस को लेकर आक्रोशित हुए हिंदू वादी हिंदू नेताओने एक बार फिर से निशा लाने का काम करेंगे तो उन्हें बक्षा नहीं जाएगा कि इसके उपर प्रत्वंद लगाया जाए अगर धर्म के उपर कोई भी खिलवाल करता है तो उनके खिलाफ सक्त कारवाई होनी चाहिए सनी ले ओन एक एक एक्टर है इससे पहले ह्रकत लियो और यह बॉली पारी रोड की पहली हरकत नहीं है इससे पहले वी लच्मी बंब पता रही एसी कैसी पिच्टर मनाते ह्लक है कई ना कई इसके पीछे लगता है कि कई बहुत बड़ी साजित है जो हिंदूों को हर बड़ परिदाबाद के 24 गाओं को जन नगर निगम में शामिल किया गया था लेकिन पंचायतों में काम करने वाले करमचारी अपनी नौकरियों की मांग को लेकर नगर निगम मुख्याले पर धरने पर बैठ गये इन करमचारीों को कहना है कि विश्रे दस महीने से उनका वेतन नहीं मिल रहा है इसके अलाबा पहले वा पंचायत में काम करते थी तो उनका वेतन आता था लेकिन अब सारा रिकॉर्ड नगर निगम में ट्रांसवर हो गया है लेकिन उनको अभी तक नौकरी पर नहीं रखा गया है जोसके चलते उनके सामने रोजी रोठी का संकता खड़ा हु हो गई है और सारा रिकॉर्ड नगर निगम को ट्रांसवर कर दिया गया है अब यह मांगे जिए हमें आप लौक रिठी जाए अगर तामिल क्या जाए नगर निगम के अंदर रुजगार मिलना चीए तरह साल साम काम कर रहे हैं अब हम कहां जाए अब इस दर्मने पर हम इसलिए बैठे हैं हमार बच्चों के लिए रोजी रोठी हम भी तो देको बन और जाए हूंμε औरे अगर आने से पहले की बकाया पड़ी है और उसके बारत की भी जतनी है लगठेणरी मांदाब्सके अब तक हम वी में होग ना को चाहे हम में 12 anger अंदर शामिल कर लिये हमें अभी तक ना तो पैमिंट दी है ना हमें नोकरी के लिए आपको नोकरी मिलेगी है पहले आपको पंचाइट के अंदर काम करें हम सर फार्ट काम करें जा सब्सक्राइब कर रहे हैं अज हमको 20 अपरेल 2000 से हमारी बेतन रुका हुआ है हमारा तमारा तमारा हमने जमा कर दिया है वह में वह भी नहीं मिला भी तक और एक साल हमको अब हो तो मनोज नगर निगाम मुख्याले के बाहर जो पंचाइट करमचारी है उनका धर्णा प्रदर्शन जा रहे हैं क्या कुछ उनकी मांग है मनोज इसका कारण क्या निकल कर सामने आ रहा है क्या कुछ यह वजय है जो नगर निगाम की तरफ से न करमचारियों का पैसा ही नहीं नहीं दिया जा रहा रहा है मला है तसको ने कर नंगर निगाम की तरफ से सामने में आया जो क्योगे परिवार है जिसको ने कर इनका परिवार je करमचार को आ रहे हैं इसको ने कर इनका और रग्रोध है वो बढ़ता हुआ नगर आ रहा है और 24 गाओं की जो सफाई करमशारियों के से बात की गई वहाँ पर उनका कहना है कि 10 महीने से उनका वेतन उन्हें नहीं मिल पा रहा है ऐसे में प्रशासने किस तर्थ से अभी तक इस मामले का संज्ञान क्यों नहीं लिया गया क्या कुछ वज़े निकल कर सामने आई है इस मामले में अजितक जो नगर निगम के जो बड़े आला देकारी हैं उन्होंने किसी मामले पर अभी कुछ कुछ नहीं कैमरे से बस्ते नजर आ रहे हैं अगपर जो करमचारी हैं वो अपनी माम को लेकर अड़े हुए हैं कि उनका जो बेतन है वो उनको दे दिया जाए जिसके अन्हें तो उनका जो धरना है वो आप आज कालिम तक चलेगा जी बहुत बहुत धनिवाद मनोज आपका हम आपके साथ में जुड़े रहेंगे और खबरों क चले जहां सरपंच के साथ कुछ यूबकों ने मारपीट की है सरपंच के साथ मारपीट का वीडियो टिद्जी के साथ वाइरल हो रहा है पुलिस ने इस मामले में एक आरोपी को भी गिरफतार कर लिया है और बाकी आरोपियों के तलाज फिलहाल जारी है पुलिस के दिसार का सरपंच असोग सरपंच है उसके साथ गाउं के ही दो एक लड़का है दिनेश और एक उसका पिताजी है देव परकास और उसके साथ किठवाडी नहरकुल के पास उसके साथ मार पीट कर दी जिसकी वीडियो भी उन्होंने बना करके वाइरल कर दी जिसमें उनकी सनाकत हुए और उसका केस अरेस्टर कर लिया गया है और स्टी एक्ट का मुकदमा धर्ज करके उनके खलाब और कल को बेद परकास अग्यूज को ह हमारे फरीदाबाद संब्दादा मनोज हमाई साथ जोड़े हुए हैं तो मनोज सरपंच के साथ मार पीट का एक वीडियो इस वक्त फरीदाबाद से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है क्या कुछ यह पूरा माबला है मनोज आपको मेरी आवाज आ रही है अधेड ने दुशकर्म किया था दुशकर्म के बाद शातर आरोपियों ने नाबाले की गला रेत कर हत्या कर दी थी संसरिक हैस वारदात का 36 घंटे के बाद पुलिस ने खुलासा कर दिया है घटा में शामिल यवक वा अधेड को पुलिस ने गरफतार कर लिया है और हत्या में प्रेयोग किये गए हत्यार को भी फिलहाल बरामत कर लिया गया है इस पूरे मामले का खुलासा पॉलिस नहीं किया है जोहाँ पर प्रेस वार्ता की दुरान एस पी ने पूरे मामले की जोइनकारी दी जैसा कि आप अगोत हैं कि परसों देर रात एक बालका के सो प्राप्तोरी की सुचना मिली थी हम लोगों को ठाना कटरा छेतर में इस सुचना पर बेरे समेथ सारी अधिकारी गान घटना थर्व पहुंचे थे जोकि मामला बालका की सो मिलने से था इसलिए हम लोगों ने इसको चुनोती के रूप में लिया और इसके अनाबाण के लिए एडिसनस पे सिटी सिटी के नितुत में थाना परभाजियों के टीम लगाएगी साथ में सरविलांश टीम और एसोजी की टीम भी लगी बालका की साथ के रूप में दरोगा के करूपिशन के मामले को लेकर भारतिय इकसान यूनियन के कार्यकरताओं ने पुलिस ऑफस का घिराफ किया भारती किसान यूनियन के कारिकरताओं ने ASP पर भी दोव्यभार करने का आरोप लगाया है इसके साथ ही किसानों ने चितावनी देते हुए कहा कि दरोगा पर कारिवाई नहीं हुई तो आईजी और SSP दफ्तर पर भी धरना दिया जाएगा दरोगा पर किसानों ने अवैद वसूली का भी आरोप लगाया है ये पूरा मामला खुर्जा कोत वाले देहात का बताया जा रहा है तो हमें है कि वर्तमा सिटी सीओ लेंगवीज अच्छी लगती उंगली दिखांगे अभी सुई पतना आया क्या करंगे जब फरियादी कोई सई संतुष्ट ना कर पांगे अकड़ मलेना चाहंगे तो हम मानने कि इनकी सेर वहां दरोगा तक भी सेटिंग चल लगी है हम आपके मात धम से लाईयू के मात धम से कहना चाहंगे कपतान सब हमारे बहुत अच्छे वर्तमाने जिलेंबेट हैं वो इसका दूद का दूद पानी का पानी करंगे इनसे मिलांगे आगे हम इस केस के सिपास कर रहे हैं तो जेल जा इबादा में सोजी और पुलिस की टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलिस ने अवैद गांजे के साथ साथ अभ्यूक्तों को गिरफतार किया है अभ्यूक्तों के पास से पकड़े गए गांजे की कीमत अंतर रास्ट्रिय बाजार में 20 लाक रुपे बताई जा रही है ऑपरेशन और लक्रिया के तहट पुलिस को ये बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पर ये जुआनकारी एस पी बांदा ने दी है कि हम लोग को लगातार ये इंपूड मिल रहे थे कि जन्दबद में दूसरे प्रदेशों से अवैज जो है ड्रक्स खासकर जो गांजे का काम हो रहा है यहां पर लोग सप्लाई कर रहे हैं उसको और बड़े मात्रा में सी खपत हो रही है इस चीज को खतम करने के लिए कभ में एक बड़ी सफलता आज बांदा पुलिस को मिली है जिसमें दो सो फिलो गांजय उसकी खेब पकड़ी गई है और उसकी लगबग इंटरनेशनल वैल्यू है बीस लाख रूपे के असपास है और यह खेब उडिसा से वाया 36 गड़ MP होते हुए बांदा आ रहे थी और उ उसके दिश्टिगत भी बड़ी सफलता माने जा रहे हैं और इस तक हम लोग कोशिश करेंगे कि जो पूरे जो ड्रग का जो यहां से इंडिकेट चाला है उसी कमर दिली से सटे फॉरीदाबाद में चचेरे भाई ने अपने भाई की सर्याम तेज हत्यार से हत्या कर दिया आपको बता देगे हत्या की वारदाद को उस वक्त अंज़ाम दिया गया जा मरतक अपने घर जाने के लिए बाइक पर अपने गाउं पाखल पहुंच गया था तबी अचानक उसके ताओं के लड़के ने अपने कई साधियों के साथ वहां पर पहुंचा और तेज धार हति से भाई पर हमला बोल दिया असपास मौजूद लोगों ने अनन्फानन में उसे सिविल अस्पताल में बढ़ती करा है जहां डॉक्टरों ने मृतक घोशित कर दिया है फिलहाल पोलिस ने प्रतक के परिजनों के बयान के आधार पर मामला दर्च कर लिया है और आरोपियों सब्सक्राइब करते हैं तुम परिशान करते हो जब कि आज तक हमारे नाम कोई केस नहीं है ना कोई अपार दिया आज तक हमारे नाम पर कभी किसी पर अपुरा कावाई अब आज तक हम आज तक किसी को भी बाद को आगे नहीं बढ़ाया हमारा चाचा है अख्याणा पुलिस रेटायर उसका लड़का बड़ा वाला अगे तो उसमें जो कर्शन का लड़का है राकेश हैं इनका अर्जुन का अर्जुन जो इसका रही स्का जो कर संगा वाई च चोटा चोटा बाई है इनका बोर को पर जगड़ा वादी पानी का बॉर लग बादें जो किर्शंत यह कर रहे दाप पुराने जो बोर है उश्य में दो और बोर लगाउंगी लेकिन जो अर्जुन है वो यह कर दा बैके नहीं जो हमालग से बोर लगाउंगी इनका अपस म जो इसी रंजिस को लेकर आज इसे किनम अर्दून के लड़कों ने और इसके शर्मतेजार अथियर से वार करके इसके अधिया कर दिया। ग्यापन के जरीय कहा गया कि आम जनता पर महगाई का बोज बढ़ रहा है। व्यापारमंडल जीस्टी की बढ़ाई गई दरों का घोर विरूद करता है। और आप सनरोध है कि देश जनता और व्यापारियों के हित में जीस्टी की बढ़ाई गई दरों को वापस लेने का आ देश पारत करें और इसी के साथ उत्तरप्रदेश की खबरों में फिल हाल इतना ही देश-दुनिया की बागी की तबाम खबरों के लिए आप बने रहें प्राइम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार